आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ फ्लिप कार्ट से पुछेस किया हुआ लेहंगे की अन्बॉक्सिंग और रिब्यू बहुत से लोगों को ओन्लाइन शॉपिंग करने से बहुत डर लगता है कि हम कुछ और ओडर करते हैं और और आ जाता है लेकिन कई बार होता है यह सच है कि हम मंगाते कुछ और है और कुछ और मिल जाता है या फिर ऐसा होता है कि सेम होता है बट वो जो कॉलिटी होती ही वो बहुत जादा खराब होती है आज के वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ फ्लिपकार्ट लेहंगा का फुल रिव्यू और प्राइस और यह ट्राइ करके भी बताओगी खुद पर के यह मेरे पर कैसे लगता है तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो यह है मैंने अल्री ओपन कर लिया है तो यह है लेहंगा जो फ्लिपकार्ट से मैंने पॉच्छेस किया है जैसे कि आप देख सकते हो इसकी जो एम्ब्रॉइडरी है वो बहुत ही जादा ब्यूटिफुल है इसका जो माटेरियल है वो वेल वेल यह फुली स्टिच्च्ट है और यह डबल एक्सल तक आराम से आजाएगा यह डबल एक्सल को फिट होगा और एक्सल वालो को बराबर आएगा इसका जो मार्जिन है इसके अंदर जो मार्जिन नहीं है आप देख सकते हो इसके अंदर मार्जिन भी नहीं है यह वाला जो लेहंगा है वो एक्सल साइज तक आएगा और अगर डबल एक्सल वाले पैन मैं खुद पहन के आपको बताऊगी देखिए इसके अंदर ऐसा वाला है material तो इसका जो फ्लैर है वो इतना फ्लैर नहीं आने वाला है इसका जो पट्टा है वो कुछ इस चरीके से है देख सकते हो इसका जो विद्ध है और लेंध है वो काफी जादा है मैं आपको ट्राय करके भी बताऊगी और चारो तरफ यह वाला बॉडर है जो लेंगे पर है और यह इसका जो पूरा material है वो है net इसका जो ब्लाउस है उसके दोनों तरफ वोक किया गया है वोक इसमें भी बहुत ही सुंदर है जैसे आपने देखा है पिक में से मुटी ताइक का वोक है लेकिन इसमें एक डिसद्वांटेज यह है कि इसके अंदर लाइनिंग नहीं दी गड़ी जैसे के आप देख सकते हो इसका जो material है वो अच्छा जो ठीक material है लेकिन आपको लाइनिंग लगानी पड़ेगी तो मैं ट्राइ करके आपको बताती हूँ कि यह overall कैसा लगता है तो यह था मेरा honest review तो उमीद है आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया है अगर पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिए और नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए यहाँ पर आपको मिलेंगा art and craft मैंदे design health beauty recipes पर बहुत सारे वीडियो